आप देखने जो एम वीडियोज मैं हून अंतनी लाक्षाकार और स्वागत है आप सभी का स्वास्ते चेतना में मैं हून अंतनी लाक्षाकार और यसे कि हमेशा हस्वास्ते चेतना में हम स्वास्ते से संबंधित विश्यों पर बाचीत करते हैं और इसमें सहयोग तेरी के लिए हमारा साथ तेने के लिए हमिश्यों की तरह स्टूडियो में बौजोद हैं भारत सरकार आयूश मंत्रा लेके वोट मांबर डॉक्टर रफींद्र पूरपाल्थी रॉक्टर साफ स्वागत है आपका तो रफश तब जिस तरीके से हमने बात की कि दिखे इस मास्ति चेतना कि अगर बात की जाया है और चारत तरफ योग में वातावरण हो चुका है और सभी चाहते हैं कि हम योग की कुछ तरीके से फ्राक्टिस करें कुछ असा अभ्यास करें कि जो हमसे संब्दत पおいशानिया ह उनका समाधान मिल जाए और क्या योग में वाना चाता है कि योग में हर एक समस्या का समाधान और पिछले एपिसोड में भी हमने इस पारे में अपने धर्शकों से बाचीत की चर्चा की तो आज के अपिसोड में मैं चाहती हूँ कि जो बच्चे हैं हर घर में बच्चे होते हैं और बच्चे जो रौनक भी होते हैं तो कहीं न कहीं अपनी शरारतों से नाक में धम भी कर देते हैं शरार्ते अपनी चगे होती हैं लेकिन हम सभी चाहते हैं कि शरार्ते भी चलती रहें लेकिन बच्चा कुछ करे भी पढ़े भी नमबर भी अचीव करे लेकिन अक्सर होता है कि बच्चे शरार्ती होते हैं दिमाग के तेज होते हैं लेकिन पढ़ाई में पीछे रह जाते हैं कुछ समस्याएं ऐसी होती हैं जिनका कोई medicinal cure नहीं है जैसी बच्चा गुसेल है जैसा कि अभी आपने जिक्र किया जिद्धी है बात नहीं मानता पढ़ाई छोड़के सब काम कर रहा है या घंटों पढ़ाई करने के बाद भी वो उस lesson को learning कर पा रहा है आज learn कर लिया कर टीचर को नहीं बता पा रहा है उसे subject का पूरा ग्यान है लेकिन अपनी knowledge को number में convert नहीं कर पा रहा है तो सेच्छी के स्थर पर विद्यार्थियों के स्थर पर मौटे तोर से इस परकार की दिक्टे बच्चों में विद्यार्थियों में होती है digestive disorders, metabolic disorders, liver खराब ये भी बहताईत में students के साथ देखा जाता है तो ये कही न कहीं जो physically जो problem लगती है इसका असर मांसिक रूप से भी पढ़ता है और इसका असर बचों के output पे भी आता है किस आगे बच्चों में भी टीनेजर हो गया, एक साल से पांस साल की उम्र हो गई, पांस से दस साल या ग्यारा साल की उम्र हो गई, इसमें भी क्या इससे classify किया जाएगा समाधान को ध्यान में रखते हुए पांस साल से तेरह साल तक के बच्चे अगर किरोधी हैं, सबसे ज़्यादा यही वर्ग होता है, यही उम्र का वो पड़ाव होता है, जब बच्चे सालीनता की तरब जाते हैं, या aggressive होते हैं, उग्र हो जाते हैं, माबाप की बात को ना मानना, भाई बेनों के साँँ आईता ना, कि आपका बच्चे ने इस बच्चे की पिटाई कर दी, बॉल छीन ली, कापी फार दी, रोज सिकाईता ना, लेकिन क्या ऐसी समस्याओं का कोई medicinal क्योर है, कोई दबा है, साइद नहीं है, बिलकुल भी नहीं है, लेकिन योग की किरपा से, योग की साधना से, योग की सरन में जाकर, अगर हम चार से दस मिनिट रोज, बच्चे को योगिक आसनों का अभ्यास कराएं, तो एक सब्दा में ही, उतना बड़ा परिवर्ता ना आता है, उतना बड़ा फर्क आता है, कि जो उमीद पेरेंट्स रखते हैं, पेरेंट्स को ये होता है, कि जल्ली से जल्ली मुझे आराम मिल जाए, हमारा बच्चा स्वस्त हो जाए, सही हो जाए, एक सब्दा के अंदर, बच्चे के अंदर इतना परिवर्तन हो जाता है, कि अगर आप उसको चाटा भी मार दें, तो बच्चा रियक्ट नहीं करेगा, जी, गुस्ता करना तो कर ली जाए, तमाम ऐसी परिशानिया है, पढ़ रहा है, याद नहीं हो रहा है, यानि कि दिमाग कमजोर है, मेमरी का प्रॉप्लम है, गुस्ता बहुत कर रहा है, या फिर अब बाकी चीजों में बहुत शरार्ती है, लेकिन अब पढ़ाई के मामले में एकदम कह सकते हैं क मैं चर्चा कर रहा हूँ पास साल से तेरा साल के आयूवर्ग के बच्चों की, लेकिन इस योगिक आसन को बड़ी आयूवर्ग के लोग भी, इविन ब्रद लोग भी, जिनने एंजाइटी है, जिनने गुसा आता है, जिनने चिर्चडापन है, जो बात बात में चिलाने ल करके ला प्राप्ति कर सकते हैं और सबसे बड़ी बात है कि इस आसन को बालक, ब्रद, रोगी, निरोगी, इस्तिरी, पुरूस सभी लोग कर सकते हैं किसी के लिए इस आसन के अभ्यास की कोई रोग हमारे सास्तरों में नहीं बताई आसन का नाम है चर्णासन नंदिनी जी भारती संस्क्रती में गुरू आदर्नी होता है पुझनी होता है और सिस गुरू के चर्णों का असीरवाद लेके अपने लच्छ को अपने ज्यान के मार्ग पर निर्विद्न रूप से आगे बढ़ता है ऐसा हम हमारे संस्कार भी हैं ह हमारे सास्त्र भी कहते हैं यौगिक आसन चर्णासन से ही गुरू के चर्णों की बंदना करने का जो रास्ता है वो लिया गया है क्योंकि योग का मार्ग अती प्राचीन है बगवान सीव ने स्वयम योग के मार्ग को बताया था इसलिए योग का मार्ग बहुत प्राचीन है जिने बरसों में व्यक्त नहीं किया जा सकता इंसान के जल्म के साथ ही ये बगवान सीव ने धर्ती पर दिया अब इस आसन को चरनासन को दो तीन चीजे बताना चाहूंगा नंदिनी जी पहली चीज चरनासन ही नहीं कोई भी आसन हो आप सो में सो प्रतिसद जो सास्त्रोक्त तरीका है उस तरीके को सीख कर गुरू से सीख कर उस आसन का अभ्यास करें आसन में ये नहीं चलता आदा सही आदा गलत थोड़ा कर लिया थोड़ा फाइदा अगर थोड़ा कर लिया तो फाइदा जीरो केवल आपकी मस्कुलर एक्सराइज का लाब मिलेगा आसन का जो मूल भूत लाब मिलना है आसन भ्यायाम नहीं है आसन तो हमारे सरीर और मन मस् के लिए सक्ति देते हैं ताकत देते हैं उसको दीरगाई बनाते हैं तो आसन सो प्रतिसा सही होना चाहिए बहुत से लोग आसन को आदा गलत आदा सही करके लाग की उमीद पूरी करना करते हैं जो पूरी नहीं होते हैं दूसरा आसन घंटों नहीं करना है आपके लिए जो ज वो आसन आप एक मिनट, दो मिनट, तीन मिनट के लिए कर लीजी, आप एक एक मिनट के दो बार कर लीजी, तीन बार कर लीजी, चान आसन सालीनता लाने वाला आसन है, ये वो आसन है जो गुसा कम करता है, हैपी हार्मोन्स के सिक्रीशन को बैलेंस करता है ये वो आसन है जो हमारी विवीक सक्ति को बढ़ाता है नंदिनी जी यहां में एक बात स्पस्ट करना चाहता हूँ अगर आपकी अनुमत की जैसे बच्चा बुद्धी का बहुत तेज है बच्चा दिमाग के काम करता है कुर्सी का बोल्ट खोल देगा कस देगा माने टेक्निकल उसका ब्रेन पूरी तरह सक्री है बहुत दिमाग का तेज जो दूसरे बच्चे काम नहीं कर पा रहे हैं वो करता है लेकिन पढ़ाई नहीं कर रहा है लडाई कर रहा है पढ़ाई की जगे लडाई कर रहा है अनर्जी है उसको गलत जगे पर वो जा रही है अब यहां क्या है कि उसके पास ब्रेन तो है लेकिन विवेक कम है इस विवेक को जागरत करने को ही आज के योग में एलोपेथिक चिकिसा कहते हैं हैपी आर्मोंस के सिक्रेशन को बढ़ा दिया उदासी कम होई आप्रसन्यता कम होई खुसियां आए और व्यक्ति की सोचने की छमता मैं ब्रद्धि हूँ मैं कहता हूँ कि यही विवेख है हमारे पास बुद्धी है और विवेख का भाव है चरनासन बुद्धी और विवेख दोनों इस तरपार एक एक कमी एक एक समस्या को पूरी तरह निर्मूल करके जीवन को अच्छा बनाने वाला योगिक आसन है और ये आसन परित फल देने वाला आसन है नंदिनी जी आप कोई दवा खाएंगे तो दो चार दिन में उसका असर आएगा पहले दिन से चरनासन का फाइदा दिखने लगता है और सप्ता भर में तो इतना फर्क पड़ता है कि मां को ही लगने लगता है कि बहुत देर से सही लेकिन सही मार्ग मिला बगेर पैसा खर्च किये हुए हमारे बच्चे के अंदर इतना परिवर्तन आ गया चरनासन का अभ्यास पाँच से आठ साल तक के बच्चे को एक मिनट तक कराएं आठ साल से तेरा साल तक के बच्चे को दो मिनट कराएं लेकिन बच्चा बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है बहुत हाइपर है थामे नहीं थमता गुसा कर रहा है दाल फेक दे रहा है मा को अपसब्द कह रहा है लड़ने को जगडने को तयार है छोटे भाई बेनों के साथ मारपीट कर रहा है उस इस्तिती में हमें भी अपने विवेक को जागरत रखके उचितने ले लेना होगा हमें क्या करना चाहिए कि सुबा और साम दोनों वाक्त एक एक मिनिट दो दो मिनिट जितनी सारी रिक छमता उस बच्चे की है उस सारी रिक छमता के हिसाब से उस योगिक आसन चर्णासन का अभ्यास प्राता काल भी खाली पेट करा है और रात में डिनर से पहले करा दे फिर आप देखे कितना फाइदा मिलता है बरकुल अक्सर यह होता है कि जो इस तो बात होगी गुसे को ले करके और देखे समय ज्यादा नहीं देना है लेकिन नियमित रूप से करना है और इसका लाभ बहुत निलने वाला है आपने ये भी बता दिया कि 1 मिनिट कितना और 2 मिनिट कितना यालि कि आयू के हिसाब से इसका प्रयोग करना है इसको अपनी जीवन शैली का हिस्सा बराना है अगर बात की जाए बच्चों की म्यावरी का भी बड़ा प्रॉब्लम होता है डॉक्टर साब वो पढ़ते हैं उन्हें याद नहीं होता और कहीं नहीं याद ना होनी की वज़ को मेहनत करते हैं मैं एक उधारन देना चाहता हूँ हमारे परचीत एक परिवार है उसकी एक बच्चे ने बहुत मेहनत किया बहुत मेहनत किया लेकिन लच्च को पा नहीं पाया उस बच्चे ने जिन बच्चों को पढ़ाया वो बच्चे PCS हो गए PPS हो गए और दो बच्चे Civil Services में चले और वो खुद अनेक बार PCS का एक्जाम देने के बाद भी सफल नहीं हो पाया उसके brain में कोई कमी नहीं कमी क्या होती है नंदरी जी उसने पढ़ लिया उसके brain में इस computer में सब कुछ feed है लेकिन ये feed जो किया गया है memory card में ये चीज वक्त पर जब हमें जरूरत है जब हमें उसकी अवसकता है तो ये यहां से open हो जाए और हमारे सामने सब चीज crystal clear हो जाए याद आ जाए कि चार महीने पहले हमने ये subject पढ़ाता ये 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 इसका जवाब है बस यही चीज हम पढ़ते तो खूब है खूब पढ़ाई कर रहे हैं learn भी कर लिया लेकिन पास दिन बाद पूछो तो बताएंगे revise कर लेने दीजी एक महीने बाद पूछिए तो बताएंगे पढ़ा था एक दो दिन revise करने की जरूरत ऐसा योग के सादक के लिए ये ये नियम लागू नहीं होता ये सामान बिद्यार्थियों के लिए है योग का सादक योग का बिद्यार्थी तो एक बार पढ़ लिया इस कम्प्यूटर के मेमोरी कार्ड में वो चीज फीड हो जब आव सकता है वो तभी वो चीज सामने आ जाएगी और उस बच्चे का जो नौलीज है वो नंबर में बदलेगा ये कॉम्प्टिटिव एकजाम दे रहे हैं तो वो कॉम्प्टिटिव एकजाम को सहजिता से क्वालिफाई कर लेगा अब क्या बात है कौन सा आसन करना है ये भी बताना नंदनी जी जरूरी है क्योंकि आसन तो 84 लाख है और लोग गलती यही करते है कि जो आसन दादा जी को करना चाहिए वो बच्चा कर रहा है जो बच्चे को करना चाहिए वो मा कर रही है जो मा को करना चाहिए वो हज्म Ichmant कर रहा है क्योंकि जान करी का भाओ के बाल हमारी सरद्धा है हमारा बिस्वास है कि योग के आसन हमें किसी ना किसी रूप में लाप पहुँचाएंगे और मैं भी आपके इस विश्वास को तोड़ना नहीं चाहता आसन निश्चित रूप से लाब पहुचाते हैं लेकिन अगर आपकी सारीरिक और मानसिक जरूरत की पूर्ती करने वाले आसन का आप अभ्यास करें तो उसका लाब त्वरित फल आपको मिलेगा और आप जीवन की दोड़ में दूसरों से आगे निकलेंगे इस आसन का जितनी समस्याएं हमने अभी जिक्र किया नंदिनी जी सुप्त नौकासन एक ऐसा आसन है जो हमारे मस्टिक्स के मेमोरी कार्ट जो सुप्त सो रहा है उसमें कुछ पीडी नहीं हो रहा है कुछ नहीं हो रहा हो रहा है डिलीट हो रहा है डिलीट हो रहा हमने पढ़ लिया लर्न कर लिया कल सुबह बूल गए उसको एक्टिवेट कर देता है इस मेमोरी कार्ट को कि अब तो इसमें चार टीवी का स्पेस हो गया अब इसमें कितना भी पढ़ो इस योगिक आसन को लेट के किया जाता है सुप्त नौकासन ऐसा आसन है मस्तिक्स के उन केंद्रों को जो सुप्त आवस्था में चले गए थे उनको एक्टिवेट करता है आपकी आत्म विश्वास को कॉन्फिडेंस को बढ़ाता है और हमारी जो सुसमना नाड़ी होती है रीड के हड़ी के अंदर जो एक सबसे महतपून नाड़ी है उसका नाम है सुसमना नाड़ी जिसको स्पाइनल कॉर्ड बोलते है अंदरी जी बहुत से लोग रीड के हड़ी को स्पाइनल कॉर्ड बोल देते है स्पाइनल कॉर्ड रीड की हड़ी के अंदर जो नर्व जाती है जो हमारे संपून सरीर के एक एकंग को पोसन पिदान करती है वो होती है और ये योगिक आसन पूरी सुसमना नाड़ी स्पाइनल कॉर्ड और उसकी ब्रांचिज को पुस्ट करता है सक्ति देता समय के अगर बात की चाहे तो कितना समय आई इसमें कितने मिनिट की इसकी प्राक्टिस होनी चाहे है नंदिनी जी बड़े लोग 14 वर्स से अधिक आयू के लोग एक मिनिट तक इस योगिक आसन को प्रारम में एक सप्ता तक करें फिर एक सप्ता के बाद 2 मिनिट और एक महिने के बाद 3 मिनिट ये बड़े लोगों के लिए लेकिन यहां ये कहना चाहता हूँ अगर इस आसन का पूरा फाइदा लेना तो एक साउधानी रखें कि ये आसन जब भी करें तो एक यी बार में जादा से जादा समय तक रुकने की कोसिस करें कुछ लोग क्या होता है तीन मिनिट करना है तो तीस सेकेंड रुके धम में से बापस आ गए बापस आ लेकिन यहां हमें एक ब्रेक लिए रुकना होगा कहीं में जाएगा जल लोटिंगे ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है स्वास थे अच्छे इतना देख रहे हैं आप और आज के इस कारिक्रम में हम प्रयास कर रहे हैं योग के बाद हम से बच्चों से संबंधित जो परिशानिया है शारी खो या मासे खो इन्हें दूर करने का तो रॉक्टर सब जिस तरीके से आप लगातार देखे समस्य का सम समाधान हमें दे रहे हैं हमें पहुचा रहे हैं समाधान की और आगे बढ़ते हुए अगर बात की जाए दिखिए को लेकर के हमने बात की हमने आत्म विश्वास को लेकर के बात की हमने जिस तरीके से बात लगातार कर रहे हैं लेकिन एक समस्या और भी है बच्चों में ज कि बारे में बताएं नंदिनी जी जब बच्ची के अंदर यह भावना आ जाए कि इस बर्तमान परिस्तिती में उसके जीवन के साथ खत्रा है तो एक खत्री से बचने के लिए जिस उपाय की तरफ वो जाता है वही डर है जी बहुत सुन्दर जी डर खत्रा नहीं है खत्रे से बचने का रास्ता डर लेकिन डर को सही लोग समस्ते नहीं अब इस समस्या का डर का भे का संबंद हमारे कॉंफिडेंस से जी अगर हमारा कॉंफिडेंस लेविल कम होता है हमारा आत्म विस्वास कम होता है तो हमारे अंदर डर पैदा होता है भे पैदा होता है एक युद्धा होता है युद्ध करने के लिए जब जाता है नंदिनी जी तू उसके अंदर बहुत कॉंफिडेंस होता है आत्म विस्वास कूट कूट कर भरा होता है और वो दूसरे किसी युद्धा को चाहे उससे ज्यादा पराक्रिमी हो उससे ज्यादा वीर हो वो डरता नहीं है वो कहता आउ मैदान में हम आपको धूल चटाएं लेकिन कही na कही बचपन का जो प्रभाव होता है वो व्यक्तित पर पढ़ता ही पढ़ता है । बचपन में नोरमल हैं, सावानी है एक दम लेकिन समय के साथ-साथ आत्म विश्वास में कमी आने लगती है, आजकल जिस सरी किसे स्कूलों में बहुत इस शब्द का इस्तमाल हो रहा है, चाइल्ड बुलिंग को लेकर के, चाहे वो इंटरनेट पर हो, यह स्कूलों में बच्चे परशान करते हैं, तो उसके बाद बच की जड़ में यही है, कि बच्चे का confidence level काम है, उसका आत्म विश्वास काम है, हमें उसको बढ़ाना है, और नंदनी जी, यह आत्म विश्वास बढ़ाने के लिए, लोग दुनिया वर की दबाई खाते हैं, कुछ लोग तो depression में चले जाते हैं, और मानसी रोगी समझ के उन का इलाज सुरू हो जाते है, confidence level कैसे बरकरार है, जो अभी मैंने आपको चर्चा की, नंदनी जी, कि बहुत से लोग confidence level गिरने पर अस्वस्थ हो जाते हैं, कहीं trend से दहली जाना है, डर लगने लगता है, जहाज में बैठे हैं, बोलें, यह तो लड़ेगा, यह क्रेस हो जा और उनका जीवन दुख में हो जाता है, और यह इस्तिती लंबे समय तक बनी रहे, तो फिर इलाज की जरूरत परती है, मैं एक ऐसा योगी कासन बताना चाहता हूँ, जो केवल बच्चों को ही नहीं, बड़े उम्र के बिद्यारतियों के लिए, दिमाग का काम करने वाले डॉक्टर्स, चार्टेट अकाउंटेंड या इंजीनियर, जो लोग खूब दिन भर दिमाग का काम करते हैं, और उन्हें कॉन्फिदेंस लेविल किसी कारण से गिर जाता है, तो कॉन्फिदेंस लेविल बढ़ाने के लिए, एक आसन जिसका एक से दो मिनिट के बीच में, सारीरिक छमता को ध्यान में रखकर अभ्यास करना चाहिए, और इस आसन का नाम है उत्कट सिंगहासन, तीन तरीके के सिंगहासन, नंदिनी जी हमारे सास्त्रों में बताए गए हैं, कुछ इमिनिटी को बढ़ने वाले हैं, टॉन्सलाइटिस या काफ या खासी या रनिंग नोच जैसी समस्या को ठीक करने में अपयोगी होती हैं, लेकिन उत्कट सिंगहासन तो गरजना करने वाला आसन है, सिंग की गरजना करने वाला इतना कॉन्फिडेंस बढ़ने वाला आसन है, साथी साथ, यह हमारे लीवर और पेंक्रियाच को बहुत ताकतवर बनाता है, न मजबूत होता है तो वह बड़ी-बड़ी काम कट डालता है इसका कहीं न कहीं confidence से हमारा relation होता है और गाओं में या पुराने लोग एक कहवत भी कहते हैं जब कोई दुबला पतला व्यक्ती किसी पहलवान को पटग देता है या कोई बड़ा काम कट डालता है तो कहते हैं वह जगर वाला इनसान है यह तो जगर वाला इनसान है देखिए जगर का confidence जगर माने लीवर से बहुत गेरा रिष्ता है और उतकट सिंगासन हमारे confidence लेविल को बढ़ाने के साथ हमारे जगर हमारे लीवर को भी सक्तसाली बनाता है हमारे पाचन संबंदी दोसों को सुधार के हमें सारीरिक रूप से ससक्त और मजबूत बनाता है हमारी इमनिटी को बूस्ट अप करता है और फिर अंत में जो इसका सबसे बड़ा फाइदा है कि एक confidence level को हमारे आत्म विश्वास को भरपूर मातरा में बढ़ा देता बहुत ही सुन्दर ये चर्चा और बहुत ही असरल्स शब्दों में आप हमारे दर्शुकों को समझा रहे हैं मुश्किल से उसके उम्र एक से तीन साल के बीच की है यह पांच सलशुर्वाती दौर है यानिकी तो क्या practices उसे करवाई जा सकती है जिससे उसके व्यक्तित्व का सर्वांकिन यानिकी complete विकास हो नंदिनी जी बहुत से परिवार ऐसे हैं जिनकी अटूट स्रद्धा भारती संस्क्रती में है योग, योग के आसन, प्रानायाम और ध्यान में अटूट विश्वा से स्रद्धा है लेकिन और वो चाहते हैं कि हमारी बच्चे बच्च्पन से ही योग में हो जाएं, आरोग में रहें, बच्चे बैमार ना पढ़ें, दीर की जीवी हो लेकिन वो बहुत बार तीन साल के बच्चे को सूर नमसकार सुरू कर देते हैं सूर नमसकार स्रेश्ट तम सूर नमसकार से अच्छी भगवान सूर की साधना कोई नहीं है और भगवान सूर की साधना से पूर अरोगता प्राप्ती के लिए फल देने वाला इससे अच्छा कोई योगिक क्रिया नहीं लेकिन तीन वर्स के बच्चे के लिए ये उप्युक्त नहीं है पास साल के बच्चे के लिए ये उप्युक्त नहीं है पास साल से अधिकायू के बच्चों को इसका अभ्यास करना चाहिए पास साल के बच्चे को तीन साल के बच्चे को हमें योगिक सूच्म किरियाओं की तरब जाना चाहिए आसन पाँच वर्स से अधिक आयू के बच्चे करें पाँच वर्स से कम आयू के बच्चों को लिए योगिक सूच्म किरियाओं सूच्म के चुकि बच्चे के डिवलप्मेंट का पीरियड है हर छे महीने में उसका विकास इतना हो जाता है कि पेर की चपल चोटी पड़ जाती है तीन साल, तीन से साड़े तीन साल का बच्चा हुआ चपल चोटी हो गए भाने उसका डिबलपमेंट हो रहा ऐसी समय एक एक सेल को, एक एक कोसिका को मन मस्दिक्स की हो चाहे सरीर के अंतरी अंगों की कोसिकाएं हो उनको ससक्त और मजबूत बनाने के लिए नम्य योगिक सूच्म किरियाओं की मदद लेनी होगी और सबसे पहली और सबसे हित कारी किरिया है प्रार्थना बच्चे को नमसकार की मत्रा में 30 सेकंड के लिए आख बंद करके बिठा दे और उसको केवल इतना कहें कि आप भगवान को इसमरण करें और भगवान से अपने लिए अपनी मा के लिए अपने फादर के लिए अपने भाईयों के लिए जो मांगना चाहते हैं मांगे देखे अगर ऐसी बगएर उद्दिस के बच्चे को प्रारंबिक रूप में आप आख बंद करके हाँ जोड के बिठा देंगे नहीं बैठेगा 30 सेकंड नहीं बैठेगा आख खोल देगा खुजली करने लगेगा उठ जाएगा लेकिन अगर आपने कहा कि आप ऐसे आख बंद करके बैठेंगे प्रार्थना करेंगे तो हमें परिवार के सदस्यों को वो फल मिलेगा वो बच्चा 30 सेकंड की जगे एक मिनिट बैठ जाएग और यही एक मिनिट की एकागरता यही एक मिनिट की इस्थेरिता उसके समग्र विकास का एक बहुत मजबूत सहारा बनेगा बहुत मजबूत इस्तंब बनेगा बुकलदी की बहुत ही महत्पून बात यह आपने बताई हमारे दर्शुकों को और शुरुवाती उम्र में किस तरीके से हमें योग की ओर जाना है यह पहला चरहने से कह सकते हैं जी दूसरा इस्टेप बताना चाहता हूँ एक बहुत महत्पून योगिक किरिया होती है जो बच्ची दो साल का बच्चा भी आराम से कर लेगा पास साल का भी आराम से कर लेगा आप कुछ मत करिए बच्ची को खड़ा करिए और एक पैर उंचा कर दीजिए जमीन से उठा दीजिए जब एक पैर पे बच्चा खड़ा होगा तो बेलेंस बिगड़ेगा बस यही बेलेंस वो जितना बहतर तरीके से बना लेगा यही उसके एक आगरता है यही स्थेरता है लोग नंदरी जी ध्यान के लिए मारे बारे घूमते हैं ध्यान की सरन में जाना चाहते हैं जरासा निगेटिविटी आई डिप्रेसिव मोड पे गए बस ध्यान की सरन में जाते हैं लेकिन जाने के बाद लाब कुछ नहीं मिलता है क्योंकि वो डाइरेक्ट सातमे सोपान पर जाते हैं भगवान पाता अंजली ने यह ओके आठ सोपान बता है आप सीधे जंप कर रहे हैं सातमे पर कैसे उसका लाब मिलेगा नहीं मिलेगा आप सरल प्रियोग बच्चों से लेके बड़े तक आप एक पैर को उँचा कर दीजी एक पैर के साहरे जैसे दो पैर हैं ये एक पैर उँचा कर दीए देखे नंदनी जी ये दो पैर से खड़ें एक पैर उँचा कर दिया ये उँचा कर दिया एक पैर ये उँचा कर दिया अब ऐसे बैलेंस गरबराएगा सरीर गरबराएगा लेकिन 30 सिकिंड ऐसे बच्चे को रोकने के लिए कहिए क्योंकि बच्चा गिरना नहीं चाहेगा फिर इस पैर को जमीन पर रख दीज इस पेर को उठा दीजी ठीक और तीस सेकेंड फिर रोकिये तीस सेकेंड रोकने एकसी एकागरता बढ़ेगे इस्थेरता बढ़ेगे और वो स्वेमेव ध्यान को उपलब्द हो जाएगा साथी साथ एक पेर पे जब हम खड़े करते हैं बच्चे को तो पूरा रक्त का संचा एक पेर में तेजी से होने लगता है वहां के अंग प्रत्यंगों को एक साइट के अंग प्रत्यंगों को खुब मातरा में खून का संचार होता है वो अंग ससक्त बनते हैं मजबूत बनते हैं और जब आप तीस सेकेंड या एक मिनिट के बाद दूसरे पेर से करते हैं तो फिर भी फिर वही प्रक्रिया होती है कि वहां की एक-एक कोशिका, एक-एक लिगामेंट, एक-एक टिसू ससक्त हो जाता है, मचबूत हो जाता है, तो ये छोटे से यौगिक प्रियोग से आप अपने परिवार को खुसाल रख सकते हैं, प्रसन रख सकते हैं, और बड़े लो स्तिरता को स्तिरता को टेस्ट करने के लिए और किसी Laeb में जाने की जरूरत नहीं है एक पेर पेर कोड़े हो जाईए आप फिर देखिए कि बैलेंस बनाने में कितना नए उट पायरें बिलकुल जुके जा रहे हैं समझ लीजिए कि हमारी स्तिरता में कमी या दपी कभी कभी किसी बैमारी के कारण जॉइंट में पेन है या कोई और बैमारी के कारण ये भी इस परकार की दिक्कते होती हैं लेकिन अगर आप स्वस्थ हैं आपको जॉइंट पेन वगेरा नहीं है उसके बावजूद आप 30 सेकंड होल्ड नहीं कर पा रहे हैं तो समझे कहीं न कहीं गलती है और आपको इस मानसिक आइस्थेरता को ठीक करना है एकागरता को लाना है इसके बाद ही आप प्रायाम और ध्यान की सरण में जाए बिल्कुल दिखे योग आपको योग के बनाएगा कैसे यह हमने बताया और उसमें मदद की डॉक्टर साब ने डॉक्टर साब बहुत बहुत हनिवाद इन तमाम जानकारियों के लिए और इसी के साथ ही आज की स्वास थे चेतना में इतना ही दीजे जासर अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हाँ बेल आइकॉन दबाना ना भूले ताकि हर ख़बर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंद आप हमें इंस्टार ट्विटर और अटी दूस्फलाइब